दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PUNJAB CAREER ADDA के यूट्यूब चैनल पर। RECRUITMENT नोटिफिकेशन आउट हुआ है, UNIVERSITY के अंदर कुछ भर्तियां आउट की गई हैं, रजिस्ट्रार हैं, TEACHING_NON-TEACHING स्टाफ के लिए हैं। पूरी जानकारी आपको डिटेल वाइज मैं आपको समझाऊंगा, कौन-कौन फॉर्म भर सकता है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है, आपका सिलेक्शन कैसे होगा और फॉर्म कैसे भरना है, पूरी डिटेल आपको समझाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आप तक ऐसी सरकारी नौकरी के संबंध में सबसे पहले इंपॉर्टेंट अपडेट आप तक पहुंचे तो आप इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए Instagram, TELEGRAM और व्हाट्सएप पे क्लिक करके जुड़ सकते हो, जहां पर आपको सबसे पहले लेटेस्ट जानकारी भेजी जाती है। तो मैं आपको लेके चलता हूं नोटिफिकेशन पर, वहां देखते हैं ज्यादा जानकारी क्या है। दोस्तों ये नोटिफिकेशन है doctor Yashwant Singh Parmar University of Horticulture and Forestry में यहाँ पर पोस्टें आउट की गई हैं। इन पोस्टों में टोटल बात करते हैं तो सैंतालीस वैकेंसीज आउट की गई हैं। रजिस्ट्रेशन बात करते हैं 20 तारीख से शुरू होकर 19 मार्च तक आपको टाइम दिया गया है, ऑलमोस्ट एक महीने का वक्त होगा। आपको क्या करना है, सबसे पहले नंबर एक पर देखना है, अगर आपकी उम्र 18 साल से 45 साल के बीच में है तो आप यहां पर अपना फॉर्म भर सकते हो। आपका सिलेक्शन एक रिटन पेपर के जरिए और आपके इंटरव्यू के जरिए होगा, लेकिन कुछ पोस्टें हैं जिसमें कि आपका सिलेक्शन डायरेक्ट रिटन पेपर से ही किया जाएगा। अब इसमें सबसे पहले तो आपकी उम्र 18 से लेकर इनके बीच में होनी चाहिए। अब हम अपन देखते हैं डिटेल वाइज कौन-कौन सी पोस्टें हैं। सबसे पहली पोस्ट का नाम है इसमें दे रखा है इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नीशियन। तो इसमें टोटल जो पोस्ट का कोड है वो 300 है, भर्ती एक पोस्ट है इसमें। टेक्नीशियन असिस्टेंट की एक पोस्ट है, ड्राफ्टमैन की एक पोस्ट है, पब-, पब्लिकेशन असिस्टेंट एक पोस्ट है, जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए 4 भर्तियां हैं पोस्ट, इसमें technical assistant grade first field में एक पोस्ट है, junior office assistant information technology J A O I T में 13 पोस्टें हैं, फील्ड असिस्टेंट 5 पोस्टें हैं, जूनियर टेक्नीशियन की 5 पोस्टें हैं, जूनियर टेक्नीशियन जो पंप ऑपरेटर एक पोस्ट है, ड्राइवर की हैं 2 पोस्टें हैं, ड्राइवर डेली वेज यानी जिसकी सैलरी तीन सौ पाँच रुपये पर दिन के हिसाब से मिलेगी उसकी 2 पोस्टें हैं, लाइब्रेरी असिस्टेंट 4 पोस्टें हैं, स्पोर्ट्स असिस्टेंट एक पोस्ट है, असिस्टेंट लाइनमैन एक पोस्ट है और इसमें केयर टेकर की 2 पोस्ट हैं। एंड में है फिर फीमेल के लिए है मेट्रॉन की 2 पोस्टें हैं। दोस्तों ये सारी की सारी पोस्टें हैं, कुल मिलाकर 47 वैकेंसीज हैं। इनमें अलग-अलग से क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। जैसे कि सबसे पहली पोस्ट है जो इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नीशियन के लिए बीटेक आपके पास होनी चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट में आपके पास एमएस फॉरेस्ट्री या फॉरेस्ट प्रोडक्ट या मेडि-, मेडिकल या एरोमेटिक प्लांट्स में होनी चाहिए। ड्राफ्टमैन में 12वीं पास के साथ साथ में आपके पास कम से कम 3 साल का डिप्लोमा आर्किटेक्चर असिस्टेंट में होना चाहिए। पब्लिकेशन असिस्टेंट में 12वीं पास के साथ में 3 साल का आपके पास प्रिंट, प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा या कोई डिग्री होनी चाहिए।
जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए आपके पास बीटेक होनी चाहिए, सिविल की डिग्री होनी चाहिए और तीन साल का या आपके पास कोई इस प्रकार का डिप्लोमा हो जो कि एक डिग्री के इक्वल हो तो आप फॉर्म भर सकते हैं। टेक्निकल असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट में एटलीस्ट दो सेकंड डिवीजन बीएससी हॉर्टिकल्चर या फॉरेस्ट्री एग्रीकल्चर में होनी चाहिए। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की बात करते हैं तो ट्वेल्थ के साथ में आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट्स हो या IT IT से अगर आपने डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन कर रखा है तो भी आप फॉर्म भर सकते हो। फील्ड असिस्टेंट के लिए बारहवीं बारहवीं पास होनी आपकी साइंस में जरूरी है। जूनियर टेक्नीशियन के लिए आपके पास बीएसटी हॉर्टिकल्चर या एग्रीकल्चर में होना लाजमी है। जरूरी नहीं है कि तीनों सब्जेक्ट हों, कोई एक अगर है तो फॉर्म के लिए आप एलिजिबल हैं। जूनियर टेक्नीशियन जो पंप ऑपरेटर के लिए आपके पास है तो इसमें मैट्रिकुलेशन के साथ साथ में आपके पास आईटीआई से आई आई आईटीआई की होनी चाहिए इलेक्ट्रीशियन और मोटर मैकेनिक के अंदर। ड्राइवर की बात करते हैं तो आपके पास मैट्रिक्स मैट्रिक क्लास दसवीं क्लास के साथ में आपके पास हैवी या लाइट व्हीकल लाइसेंस होना चाहिए। लाइब्रेरी असिस्टेंट में बारहवीं के साथ में आपके पास पचास परसेंट होने चाहिए और आपने डिप्लोमा लाइब्रेरी साइंस में किया होना लाजमी है। स्पोर्ट्स असिस्टेंट की बात करते हैं तो ट्वेल्थ क्लास में आपकी पास होनी चाहिए और कम से कम दो साल का आपके पास यानी फिजिकल एजुकेशन या जिसे हम डीपीडी कहते हैं वो होना चाहिए। असिस्टेंट लाइनमैन की बात करते हैं तो दसवीं क्लास के साथ में आपके पास आईटीआई पास यानी इलेक्ट्रीशियन के अंदर होनी चाहिए। केयर टेकर की बात करते हैं तो बारहवीं क्लास के साथ में आपके पास computer science, computer application, information technology किया होना लाजमी है। इसमें है कि मेट्रॉन फीमेल के लिए बात करते हैं तो बारहवीं क्लास के साथ में आपके पास डिप्लोमा इन मिनिमम मिनिमम एक साल ड्यूरेशन का computer science, computer application, information technology ये आपके पास है तो यहाँ पर आप फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों एक डीम्ड UNIVERSITY के अंदर ये पोस्टें आउट की गई हैं और ये सभी की सभी पोस्टें हिमाचल प्रदेश सोलन में आउट की गई हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो अलग-अलग से कुछ सिलेबस मेंशन कर रखा है। ये मैं आपको पूरे का पूरा पीडीएफ आपको इस कमेंट बॉक्स में अटैच कर दूंगा जहां पर आप डिटेल वाइज देख सकोगे। लेकिन बात ऐसी है कि इसमें अलग-अलग से सिलेबस होगा तो मैं आपको काफी डिटेल वाइज समझा देता हूं। इसमें इन्होंने कहा है कि सिलेबस जो रखा गया है रिटन एग्जामिनेशन के लिए उसमें कि ऑब्जेक्टिव टाइप एमसीक्यू डिग्री के संबंध में जो फील्ड होगा, जिस फील्ड में भरेंगे पैंसठ क्वेश्चन होंगे और टेन क्वेश्चन है आपके जनरल नॉलेज हिमाचल प्रदेश का पूछा जाएगा और दस क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे जनरल नॉलेज नेशनल और इंटरनेशनल के। पचासी रखे गए हैं। ड्यूरेशन डेढ़ घंटे का मिलेगा, नब्बे मिनट का आपको टाइम मिलेगा। तो ये आपकी सिलेक्शन प्रोसेस इसमें दे रखी है। इसमें कुछ ऐसी भी है जैसे कि पोस्ट कोड तीन सौ एक, तीन सौ दो, दो सौ तीन, दो सौ चार, दो सौ पाँच, दो सौ छः, दो सौ आठ, दो सौ नौ, दो सौ ग्यारह, दो सौ बारह, दो सौ तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अट्ठारह के लिए जो रिटर्न पेपर होगा वो आपको यहाँ पर पचासी मार्क्स का होगा, जिसकी डिटेल मैंने आपको दे दी और पचासी की फिर से मैं आपको यहाँ पर ब्रीफ कर देता हूँ। रिटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप जो पचासी होंगे, typing test computer for the code दो सौ छह और दो सौ चौदह के लिए क्वालिफाई नेचर है।
Practical for the code number 211 और 216 के लिए क्वालिफाई नेचर है। प्रैक्टिकल ड्राइविंग टेस्ट के लिए 212, 213 के लिए क्वालिफाई नेचर है। Evolution of document and certification जो परमानेंट डिफाइन होंगे वो 15 मार्क्स के होंगे। इसी प्रकार आपका टोटल 100 नंबर का पेपर होगा। दोस्तों ध्यान रखना कि टोटल जितनी इन्होंने कह रखा है कि 20 टाइम से ज्यादा टोटल पोस्टों को डिक्लेयर किया जाएगा क्वालिफिकेशन के लिए। सिलेबस ऑफ रिटन एग्जामिनेशन में फिर से इन्होंने कह रखा है कि पैंसठ क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट के संबंधित होंगे, 20 क्वेश्चन हिमाचल प्रदेश का करंट अफेयर होगा। ये आपको अलग-अलग से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि मैं आपको यहाँ पर एक एक करके बताऊंगा तो बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी, मैंने आपको डिटेल वाइज बता दी है। अब फॉर्म कैसे भरना है, फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना है। जनरल को आपको यहाँ पर पे करना है, जैसे कि आठ सौ रुपये जो पहली पोस्ट है, तीन सौ दो, दो सौ तीन और दो सौ अठारह तक पाँच सौ रुपये होगा। इकोनॉमी वीकर सेक्शन के लिए दो सौ रुपये अलग से, एक सौ पच्चीस रुपये। ये ऐसा नहीं है जो पहली अगर आप तीन सौ नंबर कोड की पोस्ट भरेंगे तो दो सौ पे करना है, अगर आप दूसरी पोस्टें भरते हो तो एक सौ पच्चीस पे करना है। एससी ऑफ हिमाचल प्रदेश या एसटी ऑफ हिमाचल प्रदेश या अदर बैकवर्ड कैटेगरी के लिए दो सौ रुपये तो तीन सौ कोड नंबर पोस्ट है, एक सौ पच्चीस रुपये अदर है। फीमेल को किसी प्रकार का कोई भी पैसा यहां पर पे नहीं करना है। पेमेंट आपको online debit card credit card से करनी है। और इसके संबंध में आपको अगर अधिक जानकारी लेनी है तो ये हेल्पलाइन पर आप कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हो। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट अपडेट थी, I think आपको समझ में आ गई होगी। उम्मीद करते हैं आपको पूर्ण तौर पर यह जानकारी समझ में आई है। तो प्लीज इस सेशन को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Thank you so much. मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्रेकिंग न्यूज में, तब तक ख्याल रखें। Take care, bye bye.